कि प्टवारी वाला जो प्रक्षान चल रहा है उसको लेकर उनका यह चाहना है कि आप उनसे सारुजनिक माफी माफी मांगे इस पर आपका क्या क्या कहना है माफी का और विश्य मेरे माफी मांगने से अगर करप्शन कम हो जाता है तुम्हें एक बार निंश सो बार मांगना चाहता हूं दूसरी बार और मेरा भाव पर्टी गुलर में मंत्री हूं डीम को निर्देश करना मेरा दाइत्व है मेरा धर्म है में 370 शिकायत ने आई टोटल उसमें छियां से शिकायत जमीनों से संबंदित या भूमी से संबंदित आई इसका मतलब था कि नोर ब्लाक के हमारे जो परिवार जैने उनके जो राज्य सुभाग के कहीं के चूक है कमी है तो यह वहां का विधायक है जन्परति नहीं अब इससे मैं किसी की भावना को ठेस पहुची तो मैं तो किसी की भावना को ठेस पहिचाना मेरा उद्देश नहीं था पर मेरा उद्देश यह जरूर था कि करप्शन कम हो और जिन्होंने मुझे वोड़ दिया में उनकी मदद करें और यह मेरा दाइत वह करूंगा इसमे में तो माफ़ी मांग लूगा पर क्या करप्चन मद्य प्रदेश में राजय सुविवाग का कम होगा यह दाई तो सब का है नहीं है यह हर वेक्ति का जो राजय सुविवाग में कर्मचारी उसका है या नहीं है मद्य प्रदेश में करप्चन रही थो यह दाई तो सरकार का है अगर किसी बात को इस तरीके से तुल देना जोभाविक प्रक्रिया के अंग में नहीं आता है जन्पति निति का कि करफचन के खिलाप करें मैंने की और आगे किसी को ठेश मोचाना ना किसी के विरोध में बात करना किसी Top को पूरे खाम को इस तुरह से अगर मैं कहता तो दाइत्मा नहीं आती और मद्य प्रदेश के पटवारियों से राजय सुभाग के अधिकारियों से इसका कुई लेना देना नहीं सिर्फ पर्टिकुलर मेरी विदान सभा के अंतरगत आने वाले प्रक्रणों से है मेरा वक्त भी उस संदर में था किसी को इसकी ठेस पहुची है तो में खेद वियाद कर